मैं एड्मुल लक्ष्मी नारायन रामदाज, पूर्वी नौसेना अध्यक्ष हूँ, मैं पैंतालिस साल वर्दी में रहा और सितंबर त्रिनानवे में सेवा निवरित हुआ मैं हमारे आधरनिय प्रदान मंतरी श्री नरिंदर मोदी जी और किसान आंदोलन के नेताओं से कुछ कहना चाहता हूँ सबसे पहले मैं शुद्धानजली अर्पित करता हूँ, उन सारे किसानों को जो आंदोलन में अपना जान खो चुके हैं मैं भाइमला गाओं महराष्ट में रहता हूँ, ये जमीन मुझे 71 के युद्ध में वीर चक्र के लिए मिला, मैं भी समय से 47 सालों में किसान का काम भी बहुत सीखा है, किया और आज भी कर रहा हूँ, हाला के हम सब फूजियां होके भी पता है कि जवान और किसान में बहुत करीब का रिश्टा है, मैंने गाओं में रहना का बाद ही पूरी तरह से समझा कि हमारे किसान बहन और भाई को कितना कष्ट सेना और मेहनत करना पड़ता है, आज पूरी जिम्मेवारी के साथ मैं अपना आवाद हमारे किसानों के लिए उठा रहा हूँ, और उनके साथ खड़े हूँ, आदमियां प्रधान आधर्निय प्रधान मंत्री जी से मैं अर्ज करता हूँ, कि हमारी समविधान और भारतिय गनतंत्र के रक्षा के लिए आप किसानों की आवाज थोड़ी बहुत सुनियेगा, और ये हैं, एक, ये तीनों कानून वापस लिया जाए, दो, नए कानून किसानों से बाचीत के बाद आने वाले बजज़त सेशन में पेश करें, ये नए कानून पार्लिमेंटरी स्टैंडिंग कमिटी में बहरीकी से चर्चा हो, तभी स्थिती शान्ती से सुधरेगी, कि किसान अपने कुछ ट्रैक्टर और साथियों के साथ, 26 जैनुरी को ओफिशल परेट के बाद, वो अपनी गनतंत्र दिवस को मना सकें, विजय चौक से लेकि इंडिया गेट और नैशनल वार मेमोरियल वो जापाएं, और अपने बाप दादाओं और बेटा लोगों को सद्धान्जली अर्पित करेंगे, किसानों ने वैसे ही वादा किया है, कि रिपब्बिक डे परेड में कोई रुकावट नहीं आने देंगे, और किसी तरह का हंगामान नहीं करेंगे, किसान नेताओं से मेरी बिंती है, कि यदि सरकार कानून को रद कर दे, तो आप मोर्चा छोड़ें और घर वापस जाएं, आप सब ने शांती कायम रखी है, आगे भी कायम रखेंगे, ये भी मेरी उम्मीद है, जो किसान 26 जैनूरी के लिए रुख रहे हैं, वो निश्चित रास्तों से दिल्ली में शांती के साथ अपने रिपबलिक दे मनाएं, आपने पूरी देश को जाग रुख किया है, जै किसान, जै जवान, जै हिंद, कि अपतान में रखेंगे, बढ़ 90 जा है, जै अभी कास्ट को जो आपेंगे, जैस सचिते साहले माूरी काया है, झाल झाल